Hello friends, मैं हूं गीत। स्वागत है आप सभी का मेरे channel gardening with Geet Kumar में। एक नए प्लांट केयर के साथ आई हूं। ये जो प्लांट है फ्रेंड्स, ये है verbena plant. ये देखिए, आज इसी प्लांट की देखभाल शेयर करूंगी और इस प्लांट में, इस पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा फूल लेने के लिए कौन सा खाद डालें जिससे आपके प्लांट में भी ज़्यादा से ज़्यादा flowering होगी। आज का हमारा यही टॉपिक है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें इस वीडियो को और मेरे channel gardening with Geet Kumar को बेल आइकन दबाकर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि मेरे सारे प्लांट वीडियोस की जानकारी आप लोगों को मिलती रहे। Verbena plant फ्रेंड्स सर्दियों का पौधा होता है, सर्दियों में ही फूल देता है, flowering करता है और बहुत ज़्यादा flowering होती है इन प्लांट्स में, जैसा कि आप लोग देख ही रहे होंगे। इसमें बहुत सारे कलर्स, बहुत सारे रंगों में ये मिल जाता है। जैसे कि एक तो आप लोग देख रहे होंगे फ्रेंड्स, कलर कॉम्बिनेशंस दो तरह के हैं इसमें, एक डीप मरून और वाइट कॉम्बिनेशन में है, ये देखिए। दूसरा bright red and white combination में है, जो कि बहुत ही खूबसूरत लगते हैं ये प्लांट इस तरह के कॉम्बिनेशन वाले। और एक सिर्फ पर्पल कलर के हैं, डार्क पर्पल, ये देखिए। इसमें लाइट पर्पल भी, ब्राइट पर्पल भी मिल जाता है, वाइट कलर में भी, ये सफ़ेद रंग में भी आ जाता है। तो बहुत सारे रंग मिलते हैं। इसकी ढाई सौ स्पीसीज होती हैं, ढाई सौ प्रजातियाँ इस प्लांट की, इस पौधे की पाई जाती हैं। ये जो पौधे होते हैं ये सर्दियों में ही flowering करते हैं। इंडिया में ख़ास तौर से जो हिंदुस्तान में पाए जाते हैं पौधे इसके, इसमें सीड्स ग्रो होते हैं और बीज से ये पौधे उगाए जाते हैं। potting mix की बात करूं फ्रेंड्स, तो ये जो प्लांट्स होते हैं इसको potting mix हल्की देनी चाहिए इन प्लांट्स को, जिसमें पानी देर तक ना रुके। तो इसके लिए आप अपने थोड़ी सी मिट्टी के लिए आप अपने potting mix में, कहने का मतलब है गमले की मिट्टी में सड़ी हुई गोबर की खाद मिला सकते हैं। अगर सड़ी हुई गोबर की खाद नहीं है तो वर्मी कंपोस्ट भी मिला सकते हैं। साथ में कोई फंजीसाइड पाउडर हो तो वो भी मिला दे ताकि आपका पौधा फंगस से, कीड़े मकोड़ों से बचा रहे। अगर रेत, बालू, बजरी ये सारे सारी चीज़ें आपके पास नहीं है तो कोकोपीट भी मिला सकते हैं। मतलब potting mix ऐसा बनाएं जिसमें पानी देर तक ना रुके, मेरा कहने का यही मतलब है। और इन प्लांट्स को फ्रेंड्स धूप की बात करें तो धूप इन प्लांट्स को जितनी ज़्यादा आप दिखा सकते हैं उतनी ज़्यादा इन प्लांट्स को धूप दिखाएं। जितनी ज़्यादा आप इन प्लांट्स को धूप दिखाएंगे उतनी ही ज़्यादा अच्छी flowering होगी इन प्लांट्स में, फूल उतने ही आएंगे अच्छे। ये जो प्लांट्स होते हैं, पानी की बात करूं अब तो पानी इन प्लांट्स में बहुत ज़्यादा भी ना डालें। इन प्लांट्स में पानी हर दिन डालें क्योंकि ये धूप में रहेंगे और potting mix भी आपका अच्छा बना रहता है तो पानी देर तक नहीं रुकेगा।
तो पानी इसको हर दिन डालें और ध्यान रखें कि शावरिंग जो आप पानी की बौछार करते हैं, पानी डालते वक्त पौधे को नहला देते हैं, हम लोगों की आदत होती है गार्डनर्स की कि पानी से नहला देते हैं, तो ऐसा ना करें क्योंकि इसमें जो फूल आए होते हैं वो मुरझा जाते हैं, फूलों का कलर भी अजीब सा हो जाता है, गंदा लगता है, अच्छा नहीं लगता देखने में। तो इसकी सीधे जड़ों में ही पानी डालें जिससे आपकी फ्लावरिंग जो है उसकी फ्रेशनेस जो है वो बनी रहे देर तक। खाद की बात करूं इन प्लांट्स में तो फ्रेंड्स ये ऐसे प्लांट हैं जिसमें ज़्यादा खाद की भी ज़रूरत नहीं होती है। आप इसे मंथली यानी कि महीने में एक बार खाद डाल सकते हैं। अगर आपके पास गोबर का खाद है, सड़ी हुई गोबर हो, पुरानी सी पुरानी खाद अगर आपके पास हो गोबर की, तो वो डाल सकते हैं। और इस प्लांट को जब भी आप लगाते हैं फ्रेंड्स तो कोशिश करें बड़े ही गमले में लगाएं, नौ से दस इंच के गमले में या बारह इंच के गमले में लगाएं, ताकि ये अपने जड़ों को ज़्यादा फैलाए और अच्छी तरह से ग्रो कर पाए, अपना जो प्लांट है वो अच्छी तरह से बड़ा हो पाए। और जितनी अच्छे से ग्रोथ होगी इन प्लांट्स की उतनी ही ज़्यादा फ्लावरिंग होगी। और इन प्लांट्स को जब एक बार फ्लावरिंग हो जाती है, जो फूल मुरझाने लग जाते हैं पूरी तरह से, उसको एक आध उंगली नीचे की तरफ से उसको काट दिया करें ताकि उससे नई ब्रांचेस निकले, नई टहनियाँ निकले और फिर से उसमें फ्लावरिंग हो। फंजीसाइड पाउडर को हर पंद्रह से बीस दिन में स्प्रे कर दिया करें आप, एक छोटा चम्मच एक लीटर पानी में डाल के हर पंद्रह से बीस दिन में, ताकि ये फंगस और कीड़े मकोड़ों से ये प्लांट बचे रहे। इन प्लांट्स को शेडेड एरिया में ना रखें, वरना इसमें कीड़े मकोड़े लगने का ज़्यादा ज़्यादा चांसेस होते हैं, कीड़े लग जाते हैं और आपका प्लांट जो है वो ख़राब हो सकता है। ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स इसमें फ्लावरिंग लेने के लिए आप इसमें सरसों की खली अगर है आपके पास तो वो आप डाल सकते हैं। अगर नौ से दस इंच का गमला आपका है तो उसमें आप एक बड़ा चम्मच सरसों की खली यानी कि मस्टर्ड केक भी जिसे कहते हैं इंग्लिश में, ऑनलाइन भी मिलता है और किसी भी एग्रीकल्चरल शॉप में आप लोगों को मिल जाएगा फ्रेंड्स। वो आप एक चम्मच नौ से दस इंच के गमले में, बड़े गमले में उसी हिसाब से आप डाल सकते हैं। पाउडर को महीने में एक बार डालना है, या फिर आप वर्मी कंपोस्ट भी साथ में अगर डाल अगर है आपके पास तो आप डाल सकते हैं, ऑप्शनल है। तो आप लोगों को बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और इन प्लांट्स में फ्रेंड्स महीने में सिर्फ एक ही बार इसमें खाद डालें। ज़्यादा फ्लावरिंग के चक्कर में हम लोग कभी कभी ज़्यादा खाद भी डाल देते हैं, तो वो नहीं करें। और अगर एन पी के fertilizer आप लोगों के पास है, केमिकल fertilizer होता है, nitrogen potassium sorry nitrogen phosphorus and potassium, ये प्लांट्स के ओवरऑल हेल्थ के लिए, फ्रूट एंड फ्लावरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ये प्लांट्स में फ्लावरिंग पत्ते अच्छे आते हैं, फूल भी अच्छे आते हैं इनके स्प्रे करने से। तो आधा चम्मच या फिर एक छोटा टीस्पून एक लीटर पानी में डाल के एन पी के, चाहे तो नाइनटीन नाइनटीन हो या फिर ट्वेंटी ट्वेंटी रेशियो वाला हो, तो आप इसमें मिला सक एक लीटर पानी में मिला के इसके ऊपर स्प्रे कर सकते हैं या पानी में इसको गमले में भी डाल सकते हैं हर पंद्रह से बीस दिन में, तो आप लोगों को अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और धूप ज़्यादा से ज़्यादा दिखाएं फ्रेंड्स। तो यही वीडियो था फ्रेंड्स इस प्लांट की देखभाल के ऊपर। I hope आप लोगों को अच्छा लगा हो। और ये प्लांट आप लोग सोच रहे होंगे मैंने यहाँ क्यों रखा हुआ है, तो ये क्रिसैंथेमम प्लांट है मेरा, बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, मैंने सोचा आप लोगों को भी दिखा दूँ फ्रेंड्स। फ्लावर्स देख के ऐसे ही मन खुश हो जाता है। तो मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में friends, till then bye, take care.